नमस्कार साथियों स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर मैं हूँ एस्ट के दास तो साथियों आज हम लोग आये हैं जो 2030 में जो होकी वर्ल्ड कप खेला जाएगा जो चेंड में बड़ा इस्टेडियम बन रहा है उसे इस्टेडियम कम लोग देखने के लिए आये हैं तो च है वर्ल्ड कप खेला जाएगा जिसमें सॉलल टीम भाग ले रहा है कि कफी अच्छे चेट बंभा ले रहे था इह रोड है अपनों देख रहे हैं है इस्टेडियम के किनारे में आपका रोड है देख रहे हैं रोड का किनारे में वह वांडरी है अ ग्रियों भरियज पान स है कि काफी जोर सोर से तयारी किया जा रहा है अ बोंडी का बगल में रोड बन रहे हैं अ अ ज़िए हम गया हम आउर कोशिस करेंगे अ कफी जोर सोर से काम चल रहा है साथ यह कि चलिए हम लोग काई कि अंदर गिये तेलिके अंदर हम लोग को बनाने नहीं दिए वीडियो कि इसलिए हम बाहर से बनाने कोशिस करें कोशिस करूंगा आपको आपको अच्छा से अच्छा जनकारी देने के लिए कि आपकी बड़ा स्ट्डीम बनाय जा रहा है अब मैं अंदर गया तो देखने के लिए देखे तो तो बहुत बड़ा बनाय जा रहा है लेकिन मैं आप लोगों को जूम करके दिखाने कोशिस करूँगा ज्यादा से ज्यादा गेड काफी अच्छा बना रहे हैं तैयार होने के बाद आज अच्छा लगेगा तक पी जो सो से काम चल रहा है काम बहुत जो सो से चल रहा है अंदर में ओपिस हो गया रहा है अपिस सब बहुत अच्छा बनाए है गेट तयार होने के बाद काफी अच्छा लगेगा अंदर में अपिस अच्छा बन रहा है अब लोगण नजरा एफ से रहेगा फिर था मुंदा और किस्ट इडियम का अब दों देख रहे हैं कतना अच्छा बन रहा है कि यहकुल लग है कि इंट्रनेशनल उपे श्टेडियम है किflower तो दोस्तों बहुत अच्छा लग रहा है यह आप लोग देख रहे हैं बाहर से कितना अच्छा लग रहा है बाहर का बनावड उसका बहुत अच्छा है बाहर सब जो काफी अच्छा लग रहा है ज्यादा तर एस्टेडियम में एंगल का यूज किया गया है एंगल सब लगाए है लोहा का बहुत ज्यादा यूज किया हुआ है इस्टेडियम में बड़े बड़े टावर है जो 70-45 फीट का होता है अब एस्टेडियम को बजट 120 करोड है तो एस्टेडियम भी उसे ही बन रहा है और इसका जो केपासिटी है कि वीच हजार दर्सा का केपासिटी है एक साथ बहुत अच्छा बन रहा है काम का भी जोर सोर से चल रहा है क्योंकि इसको तेरा जनवरी से पहले कंप्लेटर लिया जाएगा हम वो लगता है दिसंबर में इसका उर्णाटन हो जाएगा अब बहुत अच्छा बन रहा है इस्टेडियम का खूपसूरती कितना अच्छा है अंदर में कुछ फ्लाड सब है अच्छा बन रहा है अब यह इतना अच्छा लग रहा है बाहर में चारों तरफ गलास लग जाया जाएगा फिर देखने के लिए अब बिर समंग्डा फोकी एस्टेडियम एक बिगेश्ट एस्टेडियम है बड़ा बजट में इसको बनाया जा रहा है जो आपका यह इस्टेडियम तयार हो जाएगा तो रॉलकला को एस्वार्ट शिटी बनाने में इस्टेडियम का भी बहुत बड़ा योगदान रहेग यह आपका रोड है इधर से आपकी रॉलकला भी जा सकते हैं सामने सब देख रहे हैं इस्टेडियम के बन रहा है सामने सब यह नजारा देखी कितना अच्छा बंबा है कि बनने के बाद का प्यस्का लगे है विर्षा मुंदा होकी इस्टेडियम तो ऐसे तयार हो रहा है सर जी विर्षा मुंदा होकी इस्टेडियम कि आप सामने से देख रहे हैं ऐसे रहेगा काम काफी जो सो से चल रहा है कि इस्टेडियम अंदर का नजारा दिख रहा है सीट सब रेड रेड दिख रहा है हुआ है कि 20,000 गर्षा का किपासिटी अभाई इस्टेडियम तो बहुत अच्छा बन रहा है तो ऐसे रहेगा सर्जी कि मैं आप पो चारों तरब से दिखाने का कोशिस कर रहा है कि अधिर्षा मुंदा होकी इस्टेडियम इस्टेडियम इस्टो बनाया गया है काम काफी जोड़ सोब से चल रहा है काफी बड़ा एरिया में इसको बनाय जा रहा है होकी वर्लकाप से पहले इस इस रोड़ तो भी अच्छा बनाया जाएगा बीच में कुछ फूल का सब कुछ लगाया जाएगा इसके बाद इस रोड़ का खूब सुर्ति और बढ़ जाएगा तो सर जी इधर एक टू गेट रहेगा आपका यह लाइक टू गेट है टोटल तीन गेट है अभी जो पहले जो हम नों अधर देखे एक टू इसके बाद यह लाइक टू रहेगा इसके बाद एरपोर्स आएंगे तो सामन जी इसके बाद एढ़ लगता पारकिंग रहेगा अपसे अबना कि गारी का पार्किंग रहेगा नजटा आप साह देवला लगता है गारी का पार्किन रहा है कांग कफी गोर से चल रहा है कि इधर साइसे देखे गां कि अःथि की अच्छा डियम बनाया जा रहा है तो डियम करना अजार ऐससे रहेगा भॉए है बहुत अच्छा बनाया जारहे वे लिए ऑश्या इसा बजट है कि स्ल्सडियम और ये वराै जा रहा है कि अंदर जाने नहीं दिये लेकिन मैं कोशिस कि आपको बाहर से अच्छा जानकर देने का को दो होटी अच्छा जारहा है अच्छा च्तिडियम इसको बनाए जा रहा है अच्छा पनाय जा रहा है अच्छा यूदयम देखके मजह आगया क्या यह है कि अक बाह्र हने जारहा है त्यार होने के बाद वाकिए अपको लगेगा है कि हम स्मार्ट शिटी में आगी है अंदर हम बहुत अच्छा अपीस से बनाया गया है खिर पर न पकाय है और समेस्टिन को आपको बनाया अब रहे हैं मेरा चैनल को सब्सक्राइब 39 अधिक करेंगे तो मैं ये गाच में चढ़ ज़ाँगो भाई और जब वीडियो बनेंगे तो उसी दिन मैं उत्रूंगा उत्ना दिन में इस पेड़ का पत्ता ही खाता रहूंगा तो सातियों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने से पैसा नहीं लगता भाई थांकियो सर जय हिंद बंदे महत्रम